जी हाँ, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल पे बच्चों। आज हमें ना छोटे छोटे शॉर्ट नोट्स पढ़ने वाले, जहाँ पे हमारा ये चैप्टर नंबर 3 जो सबसे बड़ा चैप्टर था ना वो कंप्लीट होने जा रहा है बच्चों। तो ये जो शॉर्ट नोट्स है वो दो दो मार्क में भी डिफाइन में भी आ सकती है या फिर 4 मार्क के लिए भी वो लोग आपको पूछ सकते हैं। मोस्टली ये 2 मार्क्स के लिए एलिजिबिलिटी रखती है, बट हाँ 4 मार्क में भी पूछने का कोई भरोसा बनता नहीं है। तो ये जो वीडियो है यहाँ पे 3 टॉपिक ट्राई करता हूँ मैं कवर करने की आपके लिए बेटा। हो सकता है Calls on shares, साथ साथ में Forfeiture of shares भी यहाँ पे कवर कर लेंगे हम लोग, और Surrender of shares भी कवर कर लेंगे। पहले समझने की कोशिश करिए ये टॉपिक है क्या। ऑन ऑफ सडन अगर बच्चा फर्स्ट टाइम आप आ रहे हो तो कॉल ऑन शेयर होता क्या है, किसे कहते हैं Calls on shares. ये जो फोन लगा है वो बराबर है, जी हाँ, कंपनी कॉल करेगी अपने अपने शेयर होल्डर को। जी हाँ, कंपनी कॉल करेगी अपने शेयर होल्डर को कि भाई जो अनपेड वैल्यू है वो प्लीज आके पेड कर दीजिए, क्योंकि भाई अब कंपनी को पैसे की ज़रूरत है। उसके भी पहले या इससे पहले ए, ये आंसर की शुरुआत होने के पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपको फिर से एक छोटा सा रिकॉल करा दूँ, क्योंकि हमने ना एक बड़ा आंसर पढ़ा था। सबसे पहले ये चैप्टर नंबर 3 में सबसे पहला आंसर था क्लासिफिकेशन ऑफ शेयर्स। सर ये आंसर क्यों पढ़ना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं आना क्योंकि ये आंसर में सब कुछ छुपा हुआ है। जी हाँ, यहाँ पे लिखा है ऑथोराइज कैपिटल, जो हमारा मैक्सिमम कैपिटल था। ऑथोराइज कैपिटल में से एक पार्ट जो हम लोग आज क्या करने वाले हैं, इशू करने वाले हैं। जी हाँ, उसे हम लोग ने इशूड कैपिटल कहा। इशूड कैपिटल वो पार्ट किसका है, ऑथोराइज कैपिटल का था, ऐसा हम पढ़ चुके हैं। जी हाँ, ये 1 लाख शेयर में से आज कंपनी कितने शेयर इशू कर रही है, 40,000 के शेयर इशू कर रहे हैं, और हर शेयर की वैल्यू कितनी है, चार दस रुपया है। और कोई भी कंपनी ये 10 रुपया एक बार में कलेक्ट नहीं करेगी अपने अलॉटी से, बी केयरफुल my word, ठीक है। तो ये जो 40,000 शेयर कंपनी ने इशू किए हैं उसमें से कुछ शेयर पब्लिक ने खरीदे होंगे और कुछ शेयर रिजेक्ट कर दिए रहेंगे। जो शेयर पब्लिक ने खरीदे उसको सब्सक्राइब कैपिटल बोलते हैं। यस, ये जो सब्सक्राइबर होते हैं मतलब उन्होंने कंपनी में इंटरेस्ट शो किया है, वो अपने कंपनी के शेयर खरीदना चाहते हैं by paying the 10 rupees, right my dear student. तो यहाँ पे 30,000 जो सब्सक्राइबर है, 30,000 इक्विटी शेयर होल्डर है जो अपने शेयर खरीदना चाहते हैं, वो हर एक सब्सक्राइबर हमको कितना कितना पैसा देने वाले हैं, 10-10 रुपया देने वाले, राइट, 10-10 रुपया। बट बी केयरफुल, कंपनी कभी भी 10 रुपया एक साथ नहीं मंगाती है, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। मोस्टली पहले के समय में क्या होता था, अब तो मंगा लेती है, अब तो डायरेक्ट ऑनलाइन सिस्टम है, फुल्ली पेड वैल्यू ले लेती कंपनी। बट मोस्टली होता क्या है, सबसे पहले जो अप्लीकांट होता है, जी कंपनी ने क्या बांटा है सबसे पहले बेटा ध्यान रखना, कंपनी सबसे पहले क्या बांटती है, तो बांटती है प्रोस्पेक्ट। क्या बांटती है बेटा, ये तीनों आंसर के लिए ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना जरूरी है, इसके लिए बता रहा हूँ। प्रोस्पेक्टर कैसे होता है बेटा, फ्री में होता है, और ये प्रोस्पेक्टर के एंड पेज पे क्या होता है, एक एप्लीकेशन फॉर्म होता है। क्या होता है बेटा, एप्लीकेशन फॉर्म। जी हाँ, प्रोस्पेक्टस फ्री में होता है। रजिस्ट्रार के अप्रूवल के बाद कंपनी प्रोस्पेक्टस इशू कर सकती है और जब प्रोस्पेक्टस पब्लिक को दिया जाता है वो फ्री में दिया जाता है। जी हाँ, ये जो पब्लिक होती है वो फ्री का माल पहले लेती है। प्रोस्पेक्टस में कंपनी की सारी डिटेल लिखी होती है, पास्ट की, करंट की और फ्यूचर की भी। और प्रोस्पेक्टस करने पढ़ने के बाद अगर, अगर हमारा जो प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर है, प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर इन्वेस्टर जो इन्वेस्टमेंट करने को सोच रहा है, वो क्या करेगा, एप्लीकेशन फॉर्म को फाड़ेगा और एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में एप्लीकेशन मनी, जी हाँ, अगर दस रुपए का एक शेयर है तो इसको तीन पार्ट में कंपनी पहले डिवाइड करती थी। सबसे पहले कंपनी क्या मंगा लेती है, एप्लीकेशन, उसके बाद में वो एप्लीकेशन अलॉटमेंट के बीच का पूरा प्रोसीजर जो मैंने आपने पढ़ाया, allotment condition, allotment procedure complete होगा। और कंपनी अगर अपनी एप्लीकेशन को क्या कर लेती है, कंपनी एक्सेप्ट कर लेती है, एक्सेप्ट कर लेती है, तो कंपनी आपसे मंगाएगी, क्या मंगाएगी बेटा, अलॉट अलॉटमेंट मनी। जी हाँ, मोस्ट ऑफ द टाइम कहा गया है कि सर सबसे पहला जो पार्ट होता है वो एप्लीकेशन मनी का होता है, जो नियर बाई कितना होगा बेटा, 25% मिनिमम तो होता है। एप्लीके अलॉटमेंट मनी भी कितना होगा, 25%। तो मेरी बात सुनिए ध्यान से, दस रुपए में से 25% मतलब ढाई रुपया कंपनी ने पहले मंगा लिया। अब ढाई रुपया मंगाया मतलब कंपनी ने अभी तक आपसे कितना मंगा लिया बेटा, पाँच रुपये मंगवा लिए हैं। अभी भी कंपनी के कितने पैसे आपसे मंगवाना बाकी है, तो इसे पार्टली पेड कहते हैं। कंपनी के आधे पैसे हमने पे कर दिए, आधे कंपनी के बाकी है। पाँच रुपए में कंपनी का काम चल रहा है, क्योंकि ये पाँच रुपए कंपनी अपने वो जो तीस हजार शेयर होल्डर है जिन्होंने शेयर खरीदे उनसे मंगवाएगी, राइट। नियर बाय उनके बाद डेढ़ लाख रुपए आ रहा है, कंपनी अपना बिजनेस रन कर रही है मजे से। अचानक कंपनी को पैसे की जरूरत पड़ गई, यस, तो company has a right to demand unpaid value of shares. वो पैसा जो कंपनी को अभी तक आपने पे नहीं किया वो कंपनी डिवाइड कर सकती है। हो सकता है कंपनी पूरे पांच रुपये आपसे कॉल करके मंगा ले, that is called as a call on shares. जी हाँ, कंपनी कॉल करेगी to pay unpaid value of shares to their allottee, जिनको शेयर अलॉट किए गए उनसे वो मंगवाने का हक रखती है। माइट बी पॉसिबल कंपनी ये पांच रुपए को भी अलग अलग पार्ट में डिवाइड करे, पहले दो रुपए मंगाए, बाद में दो रुपए, बाद में एक रुपए, तो इसको बोलेंगे फर्स्ट कॉल, इसको बोलेंगे सेकंड कॉल, इसको बोलते हैं फाइनल कॉल। क्लियर हुआ बच्चों सबको? हाँ, अगर आप ये कॉल मनी पे नहीं करते तो दो सिचुएशन क्रिएट होने वाली है। अगर आपने आपका कॉल मनी पे नहीं किया उसको कहते हैं कॉल्स इन अरियर, और जिसका कॉल्स इन अरियर होता है उसके शेयर को क्या कर दिया जाता है, फोरफिटेड। क्या कर दिया जाता है बेटा, फोरफिटेड। फोरफिटेड का मतलब होता है कैंसलेशन। जी हाँ, कंपनी शेयर होल्डर का शेयर एक ही कंडीशन में कैंसिल करेगी, unpaid value of call money.
Clear everyone? Clear everyone? कोई अपना शेयर कैंसिल करने तक रुकता है, कोई जाके अपना शेयर सामने से क्या कर देता है, सरेंडर, कि सर मैं अपना कॉल मनी पे नहीं कर पा रहा हूँ, प्लीज़ मेरा शेयर ले लीजिए और कैंसिल कर दीजिए। आपके पैसे रिफंड नहीं होते पर आपका शेयर कैंसिल कर दिया जाता है, बेइज्जती थोड़ी कम होती है, ये ध्यान रखना। जी हाँ, तो सरेंडर और फॉरफीचर का मतलब होता है cancellation of shares, cancellation of your ownership from the company due to unpaid value, unpaid call value, right? Clear हुआ बेटा? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी आसान लफ्जों में। क्या होता है Calls on shares, किसे कहते हैं Calls on shares, होप समझ में आ चुका होगा। तीनों आंसर को मैंने यहाँ पे कवर किया एक्सप्लेनेशन के साथ में। देखते हैं प्यार से, आराम से। एट द टाइम ऑफ, पूरी जो भी स्टोरी बताई है मैंने वो ही यहाँ पे लिखी हुई है। At the time of issue of shares a company may state that issue price of the shares is to be paid in installment. May be company जो अपने दस रुपये है वो इंस्टॉलमेंट में मंगवा सकती है। जी हाँ बच्चा, as and when company demanded for it, जब कंपनी को जरूरत पड़ेगी तब मंगाएगी। मोस्टली पहला एप्लीकेशन होता है, दूसरा अलॉटमेंट होता है, तीसरा जो रिक्वायरमेंट होती है उसको कहते हैं call, right my dear student. So when the company demand the share holders to pay a part और फुल, जी हाँ मैंने कहा ना ये जो पांच रुपए बचे हैं ये पूरे पांच रुपए एक साथ मंगवाना चाहे तो भी मंगा सकती है, और इसमें भी अगर कंपनी को पार्ट करना है तो कर सकती है, first call, second call and final call. Company pay the part और full amount of the balance, जी हाँ balance unpaid on shares, it is called as a call on shares. जी हाँ, जब भी कंपनी क्या करती है बेटा, डिमांड करती है अनपेड और balance amount of shares, that is called as a call on shares. ये शेयर होल्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या अलॉटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी कि वो पैसे जाके जमा कर दे टाइम पे। दस यहाँ पे बोला आपको बेटा, दस beside beside the application money, allotment money, if company demand the balance unpaid amount on share, it is called as a call on share. मतलब कि अलोंग विद, यहाँ कंपनी अपना अलॉटमेंट ले लिया, एप्लीकेशन ले लिया, उसके अलावा अगर कंपनी अपना पैसा अनपेड वैल्यू मंगा रही है उसे Calls on share कहते हैं। Thus unpaid amount is a partly paid up shares liability on of the share holder. हाँ, आपने कंपनी के दस रुपए के शेयर खरीदे हैं, दस में से ढाई रुपया पे किया, एप्लीकेशन ढाई रुपया पे किया, अलॉटमेंट, अब जो बचे हुए पांच रुपये वो आपके शेयर पे क्या है बेटा, लाइबिलिटी है। और ये लाइबिलिटी जब कंपनी डिमांड करेगी तब आपको चुकानी पड़ेगी। Share holder fail to pay the call, अगर कंपनी के कॉल को आप पे करने में फेल हो जाते हो तो आपके शेयर को फॉरफीचर कर दिया जाता है। फॉरफिटेड का मतलब होता है कैंसलेशन। फिर ऐसे चिल्लाना नहीं, नो मत शेयर कैंसिल करो, नहीं भाई पैसा नहीं दिया तो कैंसिल होगा। मोस्टली कॉलेज में फीस पे नहीं करते तो भी एडमिशन निकाल दिया जाता है। हाँ, एक ही रीजन से कैंसिल होगा shares, unpaid of call value. जी हाँ, देखते हैं call can be made only. जी हाँ, कुछ कंडीशन है, कंडीशन को ध्यान में रखो, कॉल कैसे होगा, कितना कॉल कंपनी एक साथ कर सकती है। Call can be made only by the board of director. जी हाँ, हर कोई आदमी उठ के पैसे नहीं मंगा सकता कंपनी में, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ही राइट अथॉरिटी है to call on shares on interest of the company. Board of director के घर पे शादी हो रही है, उसको पैसे की जरूरत पड़ी है, उसने बोला चलो चलो पैसे लाओ, ऐसा नहीं है। कंपनी के इंटरेस्ट, कंपनी की नीड, कंपनी को एक्सपांशन, मॉडर्नाइजेशन, डाइवर्सिफाई करना है, किसी जरूरत के लिए कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कॉल कर सकता है अनपेड वैल्यू को, अपनी पर्सनल इंटरेस्ट के लिए नहीं। Company has a send call letter. जी आपके घर पे कॉल लेटर आएगा, रिटर्न नोटिस आएगी। Share holder to ask them to pay the call money and give minimum 14 days notice to pay the call money. ऐसा नहीं कि आज मांगा और कल दे देना है, एटलीस्ट 14 दिन का टाइम दिया जाएगा कि 14 दिन के अंदर आप पैसे पे कर दीजिए। No call can be made more than 25% of nominal value of the shares. Shares के नॉमिनल वैल्यू से 25% से ज़्यादा पैसा एक बार में मंगा सकते नहीं हो। The gap between two calls is not less than 1 month. हाँ, एक महीने में दो बार भी कॉल कर सकते नहीं हो, पहला 25% मंगा फिर 25% मंगा, ऐसा नहीं। एक बार में डिसाइड करो 25% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और two call can not be made in 1 month, या मैं कह सकता हूँ the gap between two call it not less than 1 month. एक मंथ से ज़्यादा कम का समय नहीं होना चाहिए कॉल के अंदर, मतलब एटलीस्ट एक मंथ तो आपको रुकना है नेक्स्ट कॉल के लिए। Date fix for the payment is last proceeding call. The rules and procedures to be make a call is given in the company article of association. और कॉल करने के रूल पहले से अपने आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखे गए कि कंपनी कितने कितने इनमें कॉल करेगी, कंपनी कितना कितना पैसा मंगाएगी, तो वेल एडवांस में अपने जो शेयर होल्डर है वो प्रिपेयर रह सकते हैं बच्चा, फोर फीचर होने की जरूरत पड़ेगी नहीं। तो इतना क्लियर हो बेटा आपको आराम से। कॉल कौन करना चाहिए, कंपलसरी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, वो भी इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी के लिए। कॉल बेटा 25% से ज़्यादा नॉमिनल वैल्यू की होनी चाहिए नहीं, और that should be more, या मैं कहूँ not should be less 1 month का गैप होना चाहिए बिटवीन टू कॉल्स। दो कॉल में एक महीने से एक महीने से कम का समय तो होना नहीं चाहिए, एटलीस्ट एक महीने के बाद दूसरा कॉल कर सकते हो। Right my dear student, 14 days prior notice देना पड़ेगा कॉल के लिए कि भाई पैसे लेके आ जाइए। सर अगर समझो कंपनी ने कॉल किया और हमने पैसे नहीं दिए तो क्या होगा? तो बेटा यहाँ पे ध्यान देना, ऐसे भी सिंपल क्वेश्चन है, ये सेकेंड आंसर आ सकता है आपको डिफाइन में 2 मार्क्स के लिए कि भाई Forfeiture of shares, ये दूसरा आंसर है अपना। पहला आंसर था कॉल ऑन शेयर, दूसरा आंसर पढ़ रहे हम लोग Forfeiture of shares. सर ये क्या है? तो ये वो सिचुएशन जहाँ पे शेयर होल्डर अपने मंगाए हुए अनपेड वैल्यू को पे कर पाता नहीं, after reminder, after notice, after warning. जी हाँ, तुरंत नहीं काटती शेयर, तुरंत कैंसिल नहीं होगी। कंपनी आपको कॉल करेगी, कंपनी आपको रिमाइंडर भेजेगी, कंपनी आपको नोटिस भेजेगी और उसके बाद भी आप पैसे नहीं दे रहे हो तो आपके शेयर को फॉरफीचर करने का बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेने वाली है कंपनी। जी हाँ, देख या ले सकती है, लेने का अधिकार रखती है क्योंकि वो आपके ऊपर लाइबिलिटी है। If a share holder fail to pay, जी हाँ, आप अगर पैसे नहीं दोगे कंपनी चलेगी कैसे, इसके लिए आपके शेयर को कैंसिल कर देते, आपको हटाते, कंपनी खुद बंद होती नहीं है। If the share holder fail to pay the call on share within a certain period, जो भी डेट दी थी 14 डेज या 15 डेज का जो टाइम दिया था उसमें नहीं देते, the the board of director, board of director if authorise by the article, अगर आर्टिकल के नियम में लिखा है, कंपनी ने पहले से डिसाइड किया है कि जिन्होंने पैसे नहीं दिया उसका शेयर कैंसिल करेंगे, देन कैन बी फॉरफिटेड, तो आप अपना शेयर, शेयर होल्डर का शेयर कैंसिल कर सकते हो। फॉरफीचर का मतलब क्या है? Take away the ownership from the member, this is called as a forfeiture of shares. Register of member में से आपका नाम काट दिया जाएगा और आपको ओनरशिप हटा दी जाएगी। अब आप कंपनी के शेयर होल्डर नहीं हो, अब आप कंपनी के ओनर नहीं हो। ठीक है मेरा बच्चा। ओनली और पार्टली पेड शेयर्स, जी हाँ याद रखना, फोरफीचर कंपनी किसका कर सकती है, किसके शेयर को कंपनी कैंसिल कर सकती है, कौन से शेयर को कंपनी कैंसिल कर सकती है, तो only partly paid up shares, मतलब जिसके आधे पैसे भरे आधे बाकी है और वो देना चाहता नहीं है, ऐसे लोगों के शेयर ही फुल फोरफीचर हो गए, फॉरफिटेड हो गए। हाँ, फुल्ली पेड शेयर कभी भी फॉरफिटेड हो नहीं सकते। जिन्होंने पूरा पैसा भर दिया कंपनी का, 10 रुपए के शेयर्स थे और 10 रुपया फुल्ली पेड है, तो कंपनी उसके शेयर कभी भी फॉरफिटेड नहीं कर सकती है। Right my dear student, keep in your mind. और उससे मंगवा भी नहीं सकती कंपनी पैसा, जो फुल्ली पेड है उससे कॉल कर नहीं सकती, उसको कॉल नहीं करेगी। Board can be forfeited shares only in the interest of the company, company के फायदे के लिए, कंपनी के बेनिफिट के लिए ही आपके शेयर को फॉरफिटेड किया जाएगा, अदरवाइज नहीं। Company has to send the notice of forfeited to the concern member. जी हाँ, कंपनी अपने मेंबर को नोटिस देगी, पहले तो रिमाइंडर देती है, फिर कंपनी वार्निंग लेटर भेजती है, उसके बाद भी नहीं समझा, नहीं पे कर पा रहा है, तब कंपनी उसके घर पे फॉरफिटेड का लेटर भेजती है। बी केयरफुल, उसमें भी कुछ कंडीशन है। The notice must be minimum 14 days period from the date of service notice to make the payment along with the interest. जी हाँ, यहाँ पे भी थोड़ी दया दिखाते हैं कि भाई ये फॉरफिटेड का नोटिस है, अगर तुमने 14 दिन के अंदर, हम आपको 14 दिन का और मौका देते हैं, आपका कॉल मनी, आपका अनपेड वैल्यू जो कंपनी मंगा रही है, प्लीज इंटरेस्ट के साथ में पे कर दीजिए, तो आपके शेयर कंपनी कैंसिल नहीं करेगी, आपकी मेंबरशिप कंटिन्यू रह जाएगी। Company can reissue, sir forfeiture किया तो कंपनी का तो नुकसान है, जी नहीं, कोई नुकसान नहीं है। कंपनी फॉरफिटेड शेयर को डिस्काउंट प्राइस पे मार्केट में दोबारा इशू कर देती है, आपका नाम कैंसिल करके किसी और को चिपका देती है।
A company can reissue forfeited shares as this share belong to the company. Reissue forfeited shares is not the same as allotment of the share. और उसके लिए पूरे प्रोसेस में जाने की जरूरत नहीं है। On a reissue, if company get more money than the call which was due, the excess amount is paid to the example जरा समझाने की कोशिश करता हूँ, ध्यान से समझना। अगर समझो मैंने कंपनी में अपने शेयर को ये दस रुपये का ही शेयर ले रहा हूँ कि ढाई रुपया दे दिया, ढाई रुपया और दे दिया और टोटल अमाउंट पाँच रुपया आ गया था। अब बाकी कितना था वो पाँच रुपया। अब ये शेयर पे पाँच रुपया लेना बाकी था और वो मेंबर दे नहीं पा रहा था, तो कंपनी ने इसके शेयर को क्या कर दिया, फोरफीचर कर दिया। और कंपनी वापिस से क्या करती है, ये जो शेयर के ऊपर तो दस रुपये लिखा है, अब कंपनी पब्लिक को बोलती है री इशू, भैया कंपनी में एक शेयर है जिसको खरीदना चाहते हो तो वो शेयर आपको कंपनी आठ रुपये में देना दे देगी। कितने में दे देगी? आठ रुपये में दे देगी। पब्लिक के लिए फायदा है, दस रुपये की चीज़ आठ रुपये मिल रही है, मतलब डिस्काउंट पे मिल रही है। जी हाँ, पब्लिक ये शेयर खरीदती है, री इशू शेयर कहते हैं, जो ऑलरेडी इशू हो चुका था और किसी वजह से कंपनी को दोबारा इशू करना पड़ रहा है। तो कंपनी के पास कितने रुपए आएंगे? आठ रुपये आएंगे। जी हाँ, तो ये जो आठ रुपये आए ना कंपनी के पास, तो कंपनी क्या करेगी, जो ड्यू अमाउंट था पाँच रुपये वो अपने पास रखेगी, एक्स्ट्रा जो तीन रुपये आए ना वो रिटर्न अपने मेंबर को जिसका शेयर फोरफीचर हुआ था उसको दे दिया जाता है। The board can be cancel forfeiture under the certain circumstance. कुछ ऐसी कंडीशन जब अपना फोरफीचर कैंसिल हो सकता है। Provide the member request of board before it reissue. जी हाँ, री इशू करने के पहले अगर कोई रिक्वेस्ट करता है मैं आपको पैसा देने को तैयार हूँ, प्लीज़ कैंसिल मत करो, तो कंपनी उसका फोरफीचर रोक सकती है। तो बी केयरफुल। ये था फोरफीचर। इफेक्ट्स मतलब क्या, कैसे फोरफीचर होता होता क्या है फोरफीचर में सर? तो फोरफीचर में पहले तो कैंसेशन ऑफ मेंबरशिप, आपकी मेंबरशिप कैंसिल कर दी जाती है, अब आप कंपनी के मेंबर नहीं रहोगे, रजिस्टर में नाम काट दिया जाएगा। On a forfeiture a member cases, मतलब cancellation of membership of the company and loss all the membership rights, voting right, meeting right, bonus right, right of issue, सब चले जाएगी आपके हाथ से। The member name is remove from the register, register में से नाम काट दिया जाएगा। Second, liability of the member, नाम कटने के बाद भी आपके ऊपर लाइबिलिटी रहेगी, देखना जरा ध्यान से। और ऐसा क्यों, तो देखो क्यों। A member is a liable for unpaid call, जी हाँ, an effect after forfeiture of shares, forfeiture के बाद भी आप लाइबल तो रहोगे क्योंकि कंपनी का शेयर आपने खरीदा था। The liability cases only when the company reissue, हाँ, पर अगर कंपनी ने वो शेयर किसी और को बेच दिया है तो आपके शेयर की लाइबिलिटी क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। पर अगर री इशू नहीं करती है तो आप वो कंपनी के लिए लाइबल रहोगे because you are the owner और आपने धोखा दिया है।
Next, liquidation of company. जी हाँ, if the company goes in for the liquidation, liquidation मतलब बेटा वाइंडिंग अप। पहला इफेक्ट समझा बेटा, cancellation of membership, membership cancel हो जाएगी, आपके राइट्स आपसे ले लिए जाएंगे, रजिस्टर ऑफ मेंबरशिप का नाम निकाल दिया जाएगा। सेकेंड लाइबिलिटी, जी हाँ, अगर कंपनी शेयर री इशू करती तो आप लाइबिलिटी लाइबल नहीं रहोगे, बट अगर आपके शेयर री इशू नहीं हुए तो आप कंपनी के लाइबल रहोगे, चाहे आपका फॉरफिटेड कर दिया गया हो तो भी। Liquidation, yes, winding up, if the company goes in liquidation within the 1 year from the forfeiture, आपका शेयर फॉरफीचर गया, उसके एक साल के अंदर कंपनी का भी दिवाला निकल गया, कंपनी भी बंद होने के कगार पे आ गई, द मेंबर वो share have been forfeiture liable to pay the call in past member. जी हाँ, तो वो मेंबर को वो पैसे चुकाने पड़ेंगे क्योंकि तुम्हारे वजह से कंपनी बंद हो रही है, राइट माय डियर स्टूडेंट। और ये लास्ट एंड फाइनल आंसर है Surrender of shares. Forfeiture का ही भाई है सरेंडर, गिव अप कर देना, मतलब वेट नहीं करना, कंपनी नोटिस भेज रही है, कंपनी आपको री अनाउंस कर रही है, कंपनी आपको वार्निंग दे रही है, ऐसा सबसे बचना है। जाके सामने से पहले दिन ही बोल दो सर पैसा नहीं है जो मांगा है, आप मेरा शेयर ले लीजिए। अगर आर्टिकल में लिखा है सरेंडर एक्सेप्ट करना तो कंपनी आपके शेयर को एक्सेप्ट करेगी, अदरवाइज फोरफीचर का प्रोसीजर फॉलो करेगी। चाहे सरेंडर करो चाहे फोरफीचर करो, दोनों ही कंडीशन में आपकी मेंबरशिप कैंसिल होने वाली है। तो याद रखना बेटा सरेंडर और फोरफीचर। तो दिस मीन्स फोरफीचर में कंपनी आप शेयर कैंसिल नहीं करवाना चाह रहे हो बट पैसे भी नहीं दे रहे हो, उस कंडीशन कंपनी जबरदस्ती आपका शेयर क्या करेगी, कैंसिल करेगी। और फोर फोर फोरफीचर में सरेंडर में क्या होता है, आप सामने से वॉलेंटरली जाके सरेंडर हो जा रहे हो, सामने जाके बोलते हो हैंड्स अप, अब मैं पैसे देने वाला नहीं हूँ, प्लीज आप मेहनत मत करो, मेरे को कॉल मत करो, मेरे घर पे लेटर मत भेजो। वॉलेंट्री रिटर्न द शेयर, आप अपना शेयर जाके अपनी मर्जी से क्या कर रहे हो, रिटर्न कर रहे हो, गिव अप कर रहे हो, शेयर जाके कंपनी में जमा कर रहे हो, member to the company for cancellation, मेरा शेयर प्लीज कैंसिल कर दो, मेरी मेंबरशिप हटा दो, रजिस्टर से नाम काट दो। जी हाँ, surrender of the share is allowed only if no other option but forfeiture. Forfeited करने का ही ऑप्शन है, दूसरा कंपनी के कोई ऑप्शन है तो कंपनी सरेंडर एक्सेप्ट कर लेती है। ओनली पार्टली पेड, जी हाँ, फोरफिटेड हो या सरेंडर हो, ये दोनों सिर्फ एक ही कंडीशन में होगा, only partly paid up share holder. Fully paid up का ना तो सरेंडर होता है ना फोरफिटेड होता है। Surrender shares can be, जी Surrender shares कंपनी क्या कर सकती है, री इश्यू कर सकती है the same way of the forfeited. Forfeiture में भी जैसे कंपनी ने क्या किया था, री इश्यू किया था, वैसे सरेंडर को भी री इश्यू कर सकती है। But the thing is that the article of association of the company must be provide for the surrender of shares. आपके आर्टिकल की बुक में रूल होना चाहिए सरेंडर का, तो कंपनी सरेंडर भी कर सकती है। यस, सरेंडर का मतलब ही होता है बेटा क्या, surrender of the share is lead to reduction of the capital. Surrender का मतलब कैपिटल रिडक्शन होना कि आने वाले पैसे अपने पास आने वाले नहीं है, री इशू करोगे तो फायदे में रहोगे, right my dear student. So यहाँ पे आज अपन ने कितने आंसर कंप्लीट किए बेटा, तीन आंसर कंप्लीट किए, Calls on shares और reason of call on shares, साथ साथ में Calls on share मतलब अनपेड वैल्यू कॉल करना from the member by the company. 25% से ज़्यादा कॉल कर सकते नहीं, 14 डेज का नोटिस देना जरूरी है। साथ साथ में अगर 14 डेज के नोटिस से पैसे नहीं दिए तो आपके शेयर को क्या कर दिया जाता है, फॉरफिटेड। फॉरफिटेड मतलब cancellation of ownership of a member in a case of unpaid the call on shares. एक ही कंडीशन होती है। जी हाँ, ये कॉल करने के कुछ नियम थे जो पढ़े, एक विद इन द 1 मंथ दो कॉल नहीं कर सकते हो आप लोग my dear student. Board of director he call करने की राइट्स रखता है। कॉल पर्सनल इंटरेस्ट के लिए नहीं होना चाहिए, कंपनी इंटरेस्ट के लिए ही होना चाहिए। उसी तरह फॉरफिटेड भी कंपनी इंटरेस्ट के लिए होना चाहिए, पर्सनल जबरदस्ती गुस्सा निकालने के लिए नहीं होना चाहिए। फॉरफिटेड करने के लिए 15 दिन 14 दिन का नोटिस देना होता है और उस नोटिस में अगर इंटरेस्ट के साथ वैल्यू पे कर रहा है तो फॉरफिचर नहीं किया जाएगा, बच जाएगा आदमी। बट Surrender of share उसका ही दूसरा भाई का नाम है। सरेंडर में सामने से गिव अप करता है शेयर होल्डर के भाई मैं मेरे कॉल अनपेड वैल्यू पे नहीं कर पा रहा हूँ, kindly accept my shares and cancel my membership. Yes, को फॉरफिटेड शेयर या Surrender share company री इशू कर सकती है और री इशू करने के बाद में जो भी एक्स्ट्रा पैसा आता है अनपेड वैल्यू के ऊपर का वो मेंबर को रिटर्न कर दिया जाता है। So thank you so much, hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तीनों भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। दो दो मार्क के आंसर आए तो कॉन्सेप्ट रख लेना, 4 मार्क के लिए भी आपके लिए बेनिफिट है। सो, बने रहना चैनल पे, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो जो 4 मार्क का डिस्टिंग्विश ट्रांसफर एंड ट्रांसफरी वो मैं पढ़ाने वाला हूँ आने वाले वीडियो में। आप जैसे और भी बच्चे जिनको ऐसे वीडियो की जरूरत हो प्लीज़ शेयर करना ना भूलना दोस्तों।